अस्सलाम वालेकुम,
अस्सलाम वालेकुम।
welcome back to another video. आज की वीडियो हमारी बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाली है क्योंकि उसके अंदर हरम का क्या है,
हाँ, क्या है? बिग वाला टैब।
ओके, सो हरम के लिए आया है न्यू टैब जिसकी हम unboxing करने लगे हैं। हरम बड़ा हैप्पी है। Let's unbox this और एक्सपीरियंस मैं आपको अगले किसी व्लॉग में शेयर कर दूंगा। तो अभी फिलहाल हम unboxing करते हैं, आ जाओ। ये है Galaxy S Tab S9 FE Plus, बारह जीबी दो सौ छप्पन जीबी के साथ वेरिएंट के साथ। इसका जो प्रोसेसर है वो बैक साइड पे कहीं पे लिखा हुआ है। आ, तो इस टैब की खासियत यह है कि ये वाहिद बजट फ्रेंडली टैब है जो कि डेढ़ लाख में आता है और S Pen के साथ आता है। अनबॉक्स करते हैं इसको। मैं ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका हूं क्योंकि जब दुकान से बाय करते हैं तो वो कहते हैं डिस्प्ले चेक करके लेकर जाएं वरना हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। तो इसको साइड पे रखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके बॉक्स कंटेंट की। एज पर एज रिक्वायरमेंट हमारे पास चार्जर उन्होंने नहीं दिया, हमें चार्जर खुद से बाय करना पड़ेगा। ये पेन है जो कि बहुत प्यारा और स्लीक सा पेन है। I think इसको भी साइड पे रखते हैं और इसके बाद हम बात करते हैं बॉक्स कंटेंट की। इसके अंदर एक केबल और पेपर वर्क है बस, चार्जर इन्होंने नहीं दिया, हमें चार्जर सेपरेटली बाय करना पड़ेगा। और उसने मुझे कहा है कि कोई भी थर्ड पार्टी चार्जर ना यूज़ किया जाए, बट हम यूज़ करेंगे। <laughs> ये type C to type C, type C to type C जो है वो चार्जिंग केबल है और इसके अंदर और कुछ नहीं। ये थोड़ी सी डॉक्यूमेंटेशन, सिम इंजेक्टर टूल क्यों दिया हुआ है, हालांकि ये सिम के साथ नहीं आता, बट यूज़ करके देख लेते हैं सिम आती है या नहीं आती। बट कुछ पेपर वर्क है इसके अंदर, let's check the paper work. Okay, अब हम इन सारे कंटेंट को साइड पे रखते हैं और लेकर आते हैं अपने टैब को वापस। ये है S Pen और ये है हमारा Samsung Galaxy Tab S9 FE Plus. So यहां से इसकी रैपिंग मैं खोलूंगा और ये, ये अनबॉक्स हो रहा है।
What is this?
ये unboxing कर रहा हूं मैं, ये देखो
क्या खोलने लग गया?
कहां से खोलना है इसके बाद। खैर
Big.
सो, ये हमारे पास टैब ओपन हो गया है और पीछे की साइड पे दो कैमरे दिए हुए हैं और बड़ा ही प्यारा, बड़ा ही प्यारा डिज़ाइन है यार।
Big.
बैक पे कुछ सैमसंग की ब्रांडिंग है इस साइड पर, और ये S Pen मैग्नेटिकली टच हो जाता है अटैच, अगर आपने इसको अटैच करना है इस जगह पे, ये ऐसे करके, और ऐसे उतर भी जाता है, ऐसे ये अटैच भी हो जाता है। बट
Hmm.
अब इसको ऑन करके देखें।
Yeah.
ओके,
इसके
अच्छा, इसका जो फिंगर सेंसर है वो यहाँ पर, इसका फिंगर सेंसर है यहाँ पर, ये, ये फिंगर सेंसर है और ये वॉल्यूम रॉकर्स हैं। और बाय द वे उन्होंने ये स्पीकर और सिम भी डलती है, तभी सिम ट्रे दी हुई है।
इसकी बैटरी लो।
बैटरी भी मैं चार्ज करूंगा ना इसकी। It's turning on,
It's turning on.
yes.
Wait.
इसके बेजल्स थोड़े से ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि यह थोड़ी मार खाएगा, बट ओवरऑल सैमसंग डेक्स की कैपेसिटी विद पेन, सो ये सारी चीज़ें फीचर्स आती हैं। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आपको भी देते हैं। सो मैं अभी इसको नीचे रखता हूँ, इसको सेटअप करते हैं।
Hmm, मुझे तो दे दो।
आपको दे दूँ तो फिर मैं सेटअप कैसे करूँगा?
Hmm,
यस,
मैं सेटअप कर लूंगी।
आप कैसे सेटअप कर लोगे?
मैं नाराज हूँ।
आप नाराज़ क्यों हैं?
बिकॉज आपने मुझे नहीं दिया।
अच्छा, रानी खुद सेटअप करना चाह रही हैं तो मैं ये इसको बता दूं कि यहाँ पे क्लिक करें, सॉरी यहाँ पे नहीं, let me go back, let me go back, wait, view more options, no, okay, हमने इसको होमी को क्लिक करना है। हरम होमी को क्लिक करें पेन से, हाँ, very good.
ये वाला।
Now let me turn on the, uh, turn on the WiFi password. Hmm, क्या था वो? अच्छा, ये बच्चा नया है ना, वो हमारा नाराज़ हो रहा है, तो अभी मुझे एक के लिए, अभी मैं इसको सेटअप कर रहा हूँ, ठीक है। सेटअप करने के बाद मैं एक वीडियो एक और बनाऊंगा इसके ऊपर, जिसको हम कल रिव्यू में डिटेल करेंगे, अ, डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching this video. <laughs> तब तक के लिए अभी मुझे एंजॉय करना है, तो अगली मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ करो।
अल्लाह हाफिज।